नमस्कार दोस्तों यूटीब चैनल पे आपका स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो मेकैनिकल फिटर और मेकैनिकल इंजिनियर दोनों के लिए है और आज के क्वेशन पलंजर पंप, रोटामीटर, पिस्टन पिन, कपलिंग और बॉयलर के उपर है तो चलिए अपनी नॉलज़ को टेस्ट करते हैं और आज की वीडियो का लाइक का टार्गेट रखा है 100 लाइक तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं कौनसी कपलिंग में शाफ्ट मेकैनिकली कनेक्ट नहीं होती दोस्तों अगर आपको अंसर पता है तो आप कमेंट करके भी बता सकते हैं पांस सेगिन आपके पास दोस्तों फ्ल्यूड कपलिंग में शाफ्ट मेकैनिकली कनेक्ट नहीं होती बॉयलर पे टीपी एच का क्या मतलब होता है दोस्तो 5 सगिन आपके पास इसका अंसर देने के लिए दोस्तो TPH की फुल फुम है टन्स पर आर मान लीजे बॉयलर 10 टन का है तो ये उसकी कैपसिटी है कि वो एक घंटे में 10 टन स्टीम जरनेट कर सकता है आपने बॉयलर पे देखा ही होगा स्टीम फुलो मिटर लगे होते हैं जो ये बताते हैं कि प्लान्ट में स्टीम कितरे टन पर आर से कंज्यूम हो रही है रोटामिटर का यूज किसको मेजर करने के लिए किया जाता है दोस्तो 5 सगिन आपके पास दोस्तो रोटामिटर डिरेक्टली लाइन में कनेक्ट होता है और ये किसी लिक्वड के फ्लोरेट को मेजर करने के लिए यूज किया जाता है पिस्टन पिन को और किस नाम से जाना जाता है दोस्तो आप भी अपना अंसर कमेंट करके जरूर बताएं पांस सेगेंड आपके पास दोस्तो पिस्टन पिन को गजन पिन भी कहा जाता है क्वेशन नमबर फाइव प्लंजर पंप इस टाइप ऑफ डैश पंप प्लंजर पंप किस टाइप के पंप में आते हैं सेंट्रिफ्यूगल, रैसिप्रोकेटिंग या फिर गेर पंप पांस सेगेंड आपके पास दोस्तो प्लंजर पंप टाइप है रैसिप्रोकेटिंग पंप की क्वेशन नमबर 6 विच वाटर इस यूज़ फोर बॉयलर बॉयलर पे कौन से पानी का यूज़ किया जाता है ऐसे फीड वाटर तो आपके पास 5 सेकेंड है इसका अंसर्ड देने के लिए डीम वाटर, सोफ्ट वाटर या फिर रो वाटर बॉयलर पे फीड वाटर के लिए क्वेशन नमबर 7 steam trap is used to discharge dash water from steam line स्टीम ट्रैप का यूज स्टीम लाइन से कौन से पानी को डिस्चार्ज करने के लिए किया जाता है दोस्तो पान सेगड आपके पास दोस्तो इसका अंसर है कंडेंस्टेट वाटर क्वेस्चन नमबर एट वाट आर दा थ्री टाइपस ओफ मेंटेनेंस दोस्तो आपने तीन तरह की मेंटेनेंस का नाम बताना है और आप अपने प्लाट में कौन सी टाइप की मेंटेनेंस फोलो कर रहे हैं ये भी कमेंट करके जुरूर बताएं पान सेगड आपके पास दोस्तो अंसर है Preventive Maintenance, Corrective Maintenance और Breakdown Maintenance और आप इन में से कौन सी फोलो कर रहे हैं अपने प्लांट में कमेंट करके जुरूर बताएं Question No.9 What is the full form of TDS in boiler? Boiler पे TDS की full form क्या होती है? दोस्तो पांस सेक्ड आपके पास दोस्तो TDS की full form होती है Total Dissolve Solid और इसको PPM में मेजर किया जाता है Question No.10 How many liters of water in 100 cubic meter? 100 M3 में कितने liter पानी आता है? दोस्तो इस प्रशन का उतर आपने कमेंट करके बताना है और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो जाते जाते वीडियो को लाइक जरू कर दें और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें Thanks for watching